नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। मैं आप लोगों को एक ऐसी रहस्यमयी जादुई लकड़ी के बारे में बताने जा रहा हूं जिसकी कीमत दोस्तों सोना चांदी हीरे मोती से भी ज्यादा है। यह लकड़ी इतनी कीमती है कि मैं आपसे क्या बताऊं। मित्रों, इस लकड़ी के बारे में यदि आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा और आखिरी तक देखिएगा, तभी तभी आपके समझ में आएगा जो मैं समझाना चाहता हूं। मित्रों, यह एक प्रकार की ईश्वरीय लकड़ी है, यानी आप कह सकते हैं कि भगवान की लकड़ी है और इसकी कीमत दोस्तों इतनी ज्यादा है कि आप सोच नहीं सकते हो। यदि आपको यह लकड़ी एक किलो मिल गई ना तो दोस्तों ये समझ लो कि आप लोगों को लखपति करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता। यदि एक यदि एक पूरा पेड़ मिल गया ना तो मित्रों आप समझ सकते हो कि इसकी एक किलो की कीमत जब तिहत्तर लाख रुपए है तो दोस्तों आप सोचो कि इस लकड़ी का पूरा पेड़ मिल जाए तो कितनी रकम मिलेगी। दोस्तों आज मैं आपको इसी लकड़ी के बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों सबसे पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को भी सही प्रकार से दबा लीजिए ताकि आपको ऐसी ही दिव्य अद्भुत रहस्यमय जानकारियां समय-समय पर मिलती रहें जो आपके ज्ञान में वृद्धि करेगा। और वीडियो को भी लाइक कर लीजिए, हमारी हमें हौसला मिलता है जब आप हमारी वीडियो को लाइक करते हैं। दोस्तों इस लकड़ी के आगे क्या हीरा, क्या मोती, क्या सोना, क्या चांदी, सिर्फ एक किलो लकड़ी में हो जाओगे मालामाल। जी हाँ दोस्तों, आज की दुनिया काफी आधुनिक हो चुकी है, हर व्यक्ति को हीरे और सोने की चाह है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि धरती पर, जी हाँ दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि धरती पर लकड़ियों की एक ऐसी किस्म है, जी हाँ, लकड़ियों की एक ऐसी किस्म है जो हीरे जो हीरे सोना चांदी से भी ज्यादा बेस बेशकीमती है। चौंकिए मत जनाब, यह एकदम सत्य है। जी हाँ मित्रों, चौंकिए मत, यह एक सत्य बात है। इस लकड़ी की कीमत जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। तो आइए जानते हैं इस लकड़ी के बारे में। मित्रों, इस लकड़ी का नाम है अगरवुड। इस लकड़ी को अलॉसवुड, ईगलवुड के नाम से भी जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, और मजे की बात यह है कि यह लकड़ी जापान, अरब, चीन, दक्षिण पूर्व एशियाई देश के साथ साथ भारत में भी पाई जाती है। अगरवुड लकड़ी जलीय वृक्ष एक्विलेरिया ट्री से प्राप्त की जाती है। यह एक विशेष प्रकार का पेड़ होता है। यह दुनिया की सबसे दुर्लभ और सबसे महंगी लकड़ी है मित्रों, जिसको मनुष्य प्राप्त करते ही माला माल बन जाएगा। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों, एक किलो लकड़ी बना देगी लखपति। जी हाँ, आपको एक किलो एक किलो लकड़ी बना देगी लखपति। आप भी कह रहे होगे कि मैं कैसी बहकी बहकी बातें कर रहा हूं। मित्रों, ये सत्य है, आप चाहो तो सर्च कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। अब बता, अब बात करते हैं इसकी कीमत के बारे में। तो, तो मित्रों, क्या सोना, क्या हीरा, क्या मोती, इसके आगे ये सभी फेल हैं। एक किलो अगरवुड की लकड़ी की कीमत तिहत्तर लाख रुपए है। जी हाँ दोस्तों, एक किलो अगरवुड लकड़ी की कीमत तिहत्तर लाख रुपए है। तो दोस्तों सोचो, अगर इस लकड़ी का यानी अगरवुड लकड़ी का पेड़ आपको मिल गया तो दोस्तों आप अरब खरबपति बन सकते हो। जी हाँ दोस्तों, लेकिन यह सरकारी लोगों के अंडर में ही होती है, यानी सरकार के ही अंडर में होती है। इसे बचाने का प्रयास किया जा रहा है क्योंकि इसकी भारी मात्रा में तस्करी होती है। अगर हम भारत में एक ग्राम हीरे की बात करें, सुनते जाना दोस्तों, अगर हम भारत में एक ग्राम हीरे की बात करें तो इसकी कीमत तीन लाख पच्चीस हजार रुपए है। वहीं दस ग्राम सोने की कीमत सैतालीस हजार छह सौ पंचानवे रुपए है। जापान में इस लकड़ी को क्यारा और क्यानम के नाम से जाना जाता है। अगरवुड से इत्र और अन्य सुगंधित वस्तुएं बनाई जाती हैं। लकड़ी के सड़ने के बाद उसके अवशेषों का उपयोग इत्र के उत्पादन में किया जाता है। अगरवुड से निकाले गए राल से ऊद नामक तेल भी निकाला जाता है। ऊद एक बेशकीमती तेल है जिसका इस्तेमाल सिर्फ परफ्यूम बनाने में किया जाता है। और आज के दौर में इस तेल की कीमत पच्चीस लाख रुपए प्रति किलो है। सोचो, इसके तेल की कीमत पच्चीस लाख रुपए प्रति किलो है। कितनी कीमती है मित्रों यह लकड़ी। लेकिन यह, यह अगरवुड लकड़ी विलुप्त होने की कगार पर है। चीन, जापान और हांगकांग जैसे देशों में एक्विलेरिया के कई पेड़ हैं, लेकिन अगरवुड इतना मूल्यवान है कि इसकी अवैध कटाई और तस्करी बड़े पैमाने पर की जा रही, मतलब की जा रही है। अपनी कीमत के कारण इस लकड़ी को ईश्वर की लकड़ी और ईश्वरीय यानी भगवान की लकड़ी के नाम से भी जाना जाता है। बीबीसी की एक रिपोर्ट के अनुसार इस पेड़ की तस्करी की दर इतनी अधिक है कि अब एक्विलेरिया के पेड़ लगभग समाप्त हो रहे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक Asian plantation capital company Asia की सबसे बड़ी अगरवुड प्रोसेसिंग कंपनी है। तो दोस्तों, आपने देखा कि यह लकड़ी कितनी कीमती है और यदि किसी को मिल जाए तो उसको लखपति बनने में समय नहीं लगेगा। मित्रों, यह लकड़ी इतनी कीमती है, जैसा मैंने बताया, यह, यह लकड़ी चांदी, सोना, हीरे, मोती और कोहिनूर से भी ज्यादा कीमती है। मित्रों, इसका इतना ज्यादा इसकी तस्करी होती है ना कि मैं आपसे क्या बताऊं मित्रों, क्योंकि यह बहुत दुर्लभ होती है, यह हर जगह नहीं मिलती है, इसलिए इसका जो जो तस्करी है बढ़ी हुई है। क्यों? क्योंकि इसके प्रयोग भी बहुत ज़्यादा है। इससे बहुत सारी कीमती कीमती चीज़ें बनती हैं, जिसको जो है केवल और केवल बड़ी बड़ी कंपनियां ही हायर करती हैं, खरीदती हैं। और दोस्तों बड़ी बड़ी कंपनियां ही अपने प्रोडक्ट लॉन्च करती हैं, जैसे लेडीज़ कॉस्मेटिक सामान हो गया, यानी महिलाओं का सामान हो गया, या फिर पुरुषों का कोई सामान हो गया, मतलब बहुत सारी चीज़ें इस अगरवुड लकड़ी से बनती हैं। दोस्तों अगरवुड दुनिया की ऐसी लकड़ी है जो यदि किसी को प्राप्त हो जाए तो उसका जीवन धन्य हो जाए। लेकिन दोस्तों जिस प्रकार से इसकी तस्करी बढ़ रही है, वास्तव में चिंता का विषय है। हमें ऐसी दिव्य वनस्पति को बचाना चाहिए। दोस्तों हमारे भारतवर्ष में ही नहीं अपितु दुनिया के अलग अलग कोने में ऐसी ऐसी रहस्यमय जड़ी बूटियां तथा बेशकीमती पेड़ लकड़ियां प्राप्त प्राप्त होती हैं, जिनकी कीमत बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन दोस्तों एक मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, यह अगरवुड लकड़ी का पेड़ आपको यदि मिल जाए तो दोस्तों आप क्या करेंगे, कमेंट में जरूर बताइएगा। मान लीजिए अगर आपको अगरवुड लकड़ी का पेड़ मिल जाता है और आप इसे प्राप्त कर लेते हैं तो दोस्तों आपकी क्या इच्छा होगी और इस पर आपकी क्या राय होगी, और आप जो है इस लकड़ी का बाजार में बेचन प्रक्रिया कैसे करेंगे, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों। और इस जानकारी के बारे में आपकी क्या राय है और हमें यह भी बताइएगा कि हमारी यह जानकारी आपको कैसी लगी। दोस्तों हम आपके लिए ऐसी ही दिव्य जानकारी लाते रहेंगे, हमारे साथ बने रहिए। ठीक है मित्रों, आपने हमें अपना कीमती समय दिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हम आपके लिए ऐसी जानकारी लाते रहेंगे।